नमस्कार। Vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें।
इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की सुर्खियों के बारे में। सोलर थर्मल फॉरवर्ड ऑस्मोसिस के माध्यम से समुद्री जल के विलवणीकरण से तमिलनाडु के सूखा प्रभावित गाँव को राहत प्राप्त हुई। सरकार को उपग्रह आधारित ब्रॉडबैंड के लिए कोई भी अनुरोध प्राप्त नहीं हुआ है। ओडिशा और पश्चिम बंगाल ने अपने तट पर मैंग्रोव रोपण की योजना बनाई। सातवां वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया गया। भारत के सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 के संबंध में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की एक विशेष शाखा द्वारा प्रकट की गई चिंताओं के प्रति भारत के स्थायी मिशन द्वारा प्रतिक्रिया प्रस्तुत की गई। और अब खबरें विस्तार से। सौर तापीय अग्र परासरण के माध्यम से समुद्री जल के विलवणीकरण से तमिलनाडु के सूखा प्रभावित गांवों को राहत प्राप्त हुई। आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में एक कंसोर्टियम ने प्रचलित और उभरती जल चुनौतियों का समाधान करने के लिए इस प्रणाली को सफलतापूर्वक स्थापित किया है। विलवणीकरण यानी डीसैलिनेशन या तो समुद्र जल या ज्वार नदमुखों से खारे जल से ताजा जल प्राप्त करने की प्रक्रिया है। समुद्री जल के विलवणीकरण की कई विधियाँ हैं, जैसे ऊष्मीय आसवन यानी थर्मल डिस्टिलेशन। इसमें लवण एकत्र करने वाले पात्र में फ़िल्टर किए गए समुद्री जल को वाष्पीकृत करने के लिए गर्म किया जाता है और इसके बाद वाष्प को संघनित किया जाता है और खनिज मुक्त तरल में परिवर्तित किया जाता है। इसके अलावा दूसरा होता है रिवर्स ऑस्मोसिस यानी विपरीत परासरण। इसमें फ़िल्टर किए गए समुद्री जल को उच्च दाब युक्त परिस्थितियों में एक अत्यंत महीन अर्धपारगम्य झिल्ली के माध्यम से प्रवाहित किया जाता है। ये झिल्ली जल के अणुओं को स्वयं के माध्यम से प्रवाहित होने देती है, लेकिन लवण को रोक लेती है। और तीसरा है अग्र परासरण यानी फॉरवर्ड ऑस्मोसिस। इसमें जल में घुलित विलेय को अलग करने के लिए एक अर्धपारगम्य झिल्ली और परासरणी दाब की प्राकृतिक ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। इसमें अन्य तकनीकों की तुलना में उच्च ऊर्जा दक्षता और संचालन एवं रखरखाव की कम लागत शामिल होती है। और चौथा है विद्युत अपोहन यानी इलेक्ट्रोडायलिसिस। ये एक झिल्ली आधारित प्रक्रिया है जो लवण को अलग करने के लिए एक विद्युत क्षेत्र का उपयोग करती है। विद्युत इलेक्ट्रोडायलिसिस तकनीक अत्यंत कम ऊर्जा का उपयोग करती है, लेकिन ये कम लवणता वाले जल का उपचार करने तक ही सीमित है। डीसैलिनाइजेशन महत्वपूर्ण मानवीय आवश्यकताओं और आर्थिक विकास के लिए जल का एक जलवायु स्वतंत्र स्रोत प्रदान करने में सहायता करता है। अगली खबर दूरसंचार क्षेत्र से संबंधित है। सरकार को उपग्रह आधारित ब्रॉडबैंड के लिए कोई भी अनुरोध प्राप्त नहीं हुआ है। दूरसंचार विभाग ने सूचना के अधिकार के अंतर्गत एक आवेदन के उत्तर में सूचित किया है कि उसे सैटेलाइट ब्रॉडबैंड के संबंध में कोई संचार प्राप्त नहीं हुआ है। इससे पहले अमेजॉन, स्पेस एक्स और वनवेब ने 2000 के मध्य तक भारत में सैटेलाइट ब्रॉडबैंड आरंभ करने की घोषणा की थी। उपग्रह आधारित ब्रॉडबैंड कनेक्शन भूमिगत कॉपर या फाइबर नेटवर्क का उपयोग करने की बजाय अंतरिक्ष में उपग्रह को ब्रॉडबैंड सिग्नल भेजने और प्राप्त करके संचालित होता है। उपग्रह आधारित संपर्क भूस्थिर, मध्यम और निम्न भूकक्षा में स्थापित उपग्रहों का उपयोग करके संभव है। उपग्रह आधारित संपर्क के मॉडल में कई मॉडल शामिल हैं, जैसे हाइब्रिड या इनडायरेक्ट मॉडल। इसमें एक नेटवर्क में प्रत्येक सेंसर और एक्चुएटर तथा एक इंटरमीडिएट सिंक नोड यानी कि low power wide area network LP WAN gateway के माध्यम से उपग्रह के साथ संचार स्थापित कर सकते हैं। डायरेक्ट टू सैटेलाइट मॉडल उपकरणों को किसी भी मध्यवर्ती ग्राउंड गेटवे की आवश्यकता के बिना उपग्रह के साथ प्रत्यक्ष संचार स्थापित करने में सक्षम बनाता है। यदि इसके लाभों की बात करें तो अभिनियोजन में सरल और व्यापक कवरेज, इंटरनेट ऑफ थिंग्स प्रणाली के लिए सक्षम, मजबूत बैंडविड्थ क्षमता, ग्रामीण क्षेत्रों में मोबाइल ब्रॉडबैंड कवरेज को बढ़ावा मिलना आदि। इसके संभावित अनुप्रयोगों की बात करें तो दूरस्थ स्वास्थ्य सेवाएं, आपदा प्रबंधन, आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, स्मार्ट कृषि आदि शामिल हैं। साथ ही इसकी कुछ सीमाएं भी हैं, जैसे सेवाओं की उच्च लागत, बैंडविड्थ संबंधी सीमाएं, निम्न विलंबता और मौसम में ये असामान्य तौर पर प्रभावित होती हैं। अगली खबर पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से संबंधित है। ओडिशा और पश्चिम बंगाल ने अपने तट पर मैंग्रोव रोपण की योजना बनाई है। तटीय पट्टी वृक्षारोपण का उद्देश्य चक्रवातों के दौरान तेज पवनों के विरुद्ध एक मजबूत और प्राकृतिक अवरोध स्थापित करना है। मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र स्थलीय वनों और जलीय समुद्री पारिस्थितिक तंत्रों के बीच एक अंतर समन्वय का कार्य करता है, यानी ये एक बफर क्षेत्र के रूप में कार्य करता है। ये लवण सहिष्णु वनस्पति है जो 24 डिग्री उत्तर और 38 डिग्री दक्षिण के बीच नदियों तथा ज्वार नद मुखों के अंतर ज्वारीय क्षेत्रों में वृद्धि करती है। उन्हें ज्वारीय वन कहा जाता है और ये उष्णकटिबंधीय आर्द्रभूमि वर्षा वन पारिस्थितिकी तंत्र की श्रेणी से संबंधित है। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की द्विवार्षिक वन रिपोर्ट 2019 के मुताबिक भारत में मैंग्रोव आवरण 4,975 वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का शून्य दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। पश्चिम बंगाल में भारत के मैंग्रोव आवरण का बयालीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत हिस्सा है। इसके बाद गुजरात में तेईस दशमलव छह छह प्रतिशत और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में बारह दशमलव तीन नौ प्रतिशत का स्थान है। मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के लिए काफी महत्वपूर्ण है। ये तटीय संरक्षण करता है। मैंग्रोव वन समुद्र तट को स्थिरता प्रदान करते हैं और चक्रवाती तरंगों, धाराओं, लहरों और ज्वारीय तरंगों द्वारा होने वाले अपरदन को कम करते हैं। इसके अलावा ये जलवायु विनियमन में भी बहुत सहायक है। क्षेत्रफल के अनुसार स्थलीय वनों की तुलना में मैंग्रोव में चार गुना अधिक कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित करने की क्षमता होती है। साथ ही ये मत्स्य पालन के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र में तीन हजार से ज्यादा मत्स्य प्रजातियां पाई जाती हैं। पिछली शताब्दी में मुख्य रूप से कृषि, जलीय कृषि, पर्यटन, शहरी विकास और अत्यधिक दोहन की वजह से भारत के मैंग्रोव क्षेत्र का 40 प्रतिशत नष्ट हो गया है। मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण से संबंधित कई पहलें भी हैं, जैसे पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत तटीय विनियमन क्षेत्र यानी सीआरजेड अधिसूचना ने उच्च ज्वार रेखा से 500 मीटर तक के सभी तटीय भागों को सीआरजेड घोषित किया है। ये मैंग्रोव वनों के संरक्षण और सतत प्रबंधन के लिए अत्यावश्यक हैं। मैंग्रोव फॉर फ्यूचर सतत विकास के लिए तटीय पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण में निवेश को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ के सहयोग से आरंभ की गई एक भारतीय पहल है। सातवां वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया गया। योग एक प्राचीन अभ्यास है जिसकी उत्पत्ति भारत में हुई थी। योग अभ्यास के कई संकेत हमें सिंधु सरस्वती घाटी सभ्यता की विभिन्न मोहरों और जीवाश्म अवशेष तथा योग साधना करती प्रतिमाओं के जरिए पता चलती है। ये सभी प्राचीन भारत में योग की उपस्थिति की ओर संकेत देते हैं। संयुक्त राष्ट्र द्वारा इससे संबंधित एक प्रस्ताव को स्वीकृति दिए जाने के बाद 21 जून 2015 को प्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था। इंटरनेशनल योगा डे को भारत की सॉफ्ट पावर के प्रदर्शन के रूप में देखा जाता है। सॉफ्ट पावर यानी वैचारिक अथवा सांस्कृतिक साधनों से अपने हित साधने की किसी देश की क्षमता। 21 जून ग्रीष्म अयनांत का प्रतीक है, जो उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है। इसका विश्व के कई हिस्सों में विशेष महत्व है। सातवें अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस का विषय योग फॉर वेलनेस यानी कल्याण के लिए योग है, जो शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए योग का अभ्यास करने पर केंद्रित है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने विश्व स्वास्थ्य संगठन के सहयोग से आयुष मंत्रालय द्वारा विकसित माई योगा ऐप लॉन्च किया है। ये उपयोगकर्ताओं को दृश्य और श्रव्य योगाभ्यास सत्रों का एक संग्रह प्रदान करेगा, जिससे वे अपने घरों में जैसे और जब चाहे संपादित कर सकते हैं। भारत के सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 के संबंध में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की एक विशेष शाखा द्वारा प्रकट की गई चिंताओं के प्रति भारत के स्थायी मिशन द्वारा प्रतिक्रिया प्रस्तुत की गई। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यूएनएचआरसी की विशेष शाखा ने ये आरोप लगाया था कि नए सूचना प्रौद्योगिकी नियम नागरिक और राजनीतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय वाचा द्वारा संरक्षित निजता के अंतर्राष्ट्रीय अधिकारों और विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकारों के अनुरूप नहीं है। यूएनएचआरसी की विशेष शाखा ने नए नियमों के लिए सरकार से सभी हितधारकों के साथ व्यापक परामर्श करने की भी सलाह दी है। भारत ने अपने प्रत्युत्तर में ये स्पष्ट किया है कि ये नियम सोशल मीडिया के सामान्य उपयोगकर्ताओं को सशक्त बनाने के लिए डिजाइन किए गए हैं, क्योंकि सोशल मीडिया और डिजिटल प्लेटफॉर्म के दुरुपयोग की बढ़ती घटनाओं से संबंधित मुद्दों के बारे में कई चिंताएं उत्पन्न हुई हैं। नागरिक समाज और उद्योग प्रतिनिधियों से व्यापक परामर्श और प्राप्त फीडबैक के आधार पर अंतर मंत्रालयी बैठक में विस्तार से चर्चा के आधार पर ये तैयार किए गए थे। सूचना प्रौद्योगिकी मध्यवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021 के बारे में बात करते हैं। ये नियम डिजिटल मीडिया से संबंधित पारदर्शिता, जवाबदेही और उपयोगकर्ता अधिकारों की उपेक्षा के बारे में बढ़ती चिंताओं का समाधान करने के लिए बनाए गए हैं। इन नियमों को सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 के तहत अधिसूचित किया गया है। ये नियम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ साथ डिजिटल मीडिया और ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के संबंध में भी एक कम सख्त निरीक्षण तंत्र प्रदान करते हैं। आइए अब नजर डालते हैं कुछ अन्य संक्षिप्त खबरों पर। भारत संयुक्त राष्ट्र महासभा के म्यांमार प्रस्ताव पर मतदान से अनुपस्थित रहा। भारत ने इस आधार पर मतदान में भाग नहीं लिया कि ये प्रस्ताव म्यांमार में लोकतांत्रिक प्रक्रिया को मजबूत करने की दिशा में भारत के संयुक्त प्रयासों में सहायता के अनुकूल नहीं है। इस प्रस्ताव को यूएनजीए द्वारा अपनाया गया था। यूएनजीए ने एक फरवरी को हुए सत्ता परिवर्तन पर चिंता व्यक्त की और म्यांमार की सैन्य सरकार से सरकारी अधिकारियों, राजनेताओं और मनमाने ढंग से हिरासत में लिए गए या गिरफ्तार किए गए लोगों को रिहा करने की मांग की थी। वर्ष 1945 में स्थापित संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए संयुक्त राष्ट्र के मुख्य विचार विमर्शकर्ता, नीति निर्माणकारी और प्रतिनिधि अंग के रूप में कार्य करती है। ये संयुक्त राष्ट्र का एकमात्र मंच है जिसमें सभी सदस्यों को समान प्रतिनिधित्व प्राप्त है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के विपरीत यूएनजीए के प्रस्ताव सदस्य देशों पर बाध्यकारी नहीं होते हैं। ग्रीष्म अयनांत ये तब होता है जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत आपतित होती हैं। इसके परिणाम स्वरूप उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन होता है। अयनांत के दौरान पृथ्वी की धुरी इस प्रकार से झुकी होती है कि उत्तरी ध्रुव सूर्य की ओर झुका होता है और दक्षिणी ध्रुव उससे दूर होता है। इस दिन सूर्य से आने वाली ऊर्जा की मात्रा भूमध्य रेखा की तुलना में उत्तरी ध्रुव पर 30 प्रतिशत ज्यादा होती है। निष्ठा प्रधानाचार्यों और शिक्षकों की समग्र प्रगति के लिए राष्ट्रीय पहल यानी National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement Programme Nishtha. Eklavya आदर्श आवासीय विद्यालयों के शिक्षकों और प्रधानाचार्यों के लिए निष्ठा कार्यक्रम के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय और एनसीईआरटी एक संयुक्त मिशन के लिए एक दूसरे को सहयोग कर रहे हैं। एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय दूरस्थ जनजातीय क्षेत्रों में जनजातीय छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए जनजातीय कार्य मंत्रालय की एक प्रमुख योजना है। निष्ठा एकीकृत शिक्षक प्रशिक्षण के माध्यम से विद्यालयी शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए एक क्षमता निर्माण कार्यक्रम है। इस प्रशिक्षण का उद्देश्य शिक्षकों को इस संदर्भ में प्रेरित करना और सक्षम बनाना है कि वे छात्रों में विवेचनात्मक चिंतन विकसित और प्रोत्साहित करें और उन्हें विभिन्न परिस्थितियों को संभालने में समर्थ करें तथा प्रथम स्तर के परामर्शदाताओं के रूप में कार्य करने में दक्ष बनाएं।
सुर्खियों में रहे व्यक्तित्व। मिल्खा सिंह की कोविड 19 से संक्रमण की वजह से मृत्यु हो गई। वे एक भारतीय ट्रैक और फ़ील्ड धावक थे, जिन्हें द फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता था। वे एशियाई खेलों के साथ साथ राष्ट्रमंडल खेलों में भी 400 मीटर में स्वर्ण जीतने वाले एकमात्र एथलीट थे। वे स्वतंत्र भारत में राष्ट्रमंडल खेलों में प्रथम स्वर्ण पदक विजेता थे। उन्हें वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और मुँह साफ़ रखिए और टीका अवश्य लगवाइए। और इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।